असलाम लीकुम वीवर जिदारी नियूस से मैं हूँ आपकी होस्ट माहा खान आज हम बात करेंगे इसलामबाद में पीडियम के जलसे के बारे में जो कि आज इसलामबाद में होगा और जिसमें ये ते किया जाएगा कि जो होगा कि जो लाहूर में जलसा है उसके लिए क्या हिकमत अमली अपनाए जाए और इसके लावा वो बात करेंगे के आने वाले वक्त में पीडियम की जमार्ट जो है कि या हिकमत अमली अपनाएगी तो इस हमारे से हमारे से हमारे से साध स ! Zee Shahn खो GO इसलामबाद में तो क्या उसमें क्या मुशावरत सूंगी क्या हिकमत अमली अपनाई जाई गयाने वाले वक्त के लिए थोड़ा हमें बताईएगा देखे पीडियम का जो आज इजलास है इसलामबाद में और बहुत अहम बेटक है यह इसमें मुलाना फिल रहमान की जारत वो पीडियम की जितने भी पार्टिया जमाते हैं वो सारे मिलकर बैठेंगे वैसे तो इनके पास अप्शन्स हैं मुख्तलिफ किसम के और यह बार हाँ कई दफ़ा बता भी चुके है पहले पहले तो यह जो इनके लाहूर के जलसा है उस हवाले से वह अपना लाह मलत करेंगे कि क्या करना है कैसे करना है क्योंकि गौर्मेंट की तरफ से उनको भी इजाज़त नहीं जिससरा मुलतान का वाक्या हो गया था और मुलतान में हकूमत नहीं था इसकी बावचूद पीडियम ने अपना जिलसा कर रहा तो लाहूर में उसी किसम के मुश्किलात उनक कई बार बता भी चुकिया कि जेल भरो तहरीक हम शुरू करेंगे हम मुस्तफी हो जाएंगे पार्लिमेंट से हम सेनर से इस्तिफादे देंगे तो यह बहुत सारी रोजाना के बन्याद पर जाएंगे तहरीक चलाएंगे और हकूमत जब तक यह हकूमत से जाद नहीं करते हैं और उस बात पर आजाते हैं कि हम अपना पार्लिमेंट से या सेनर से मुस्तफी होते हैं तो यहां पर सवाल यह भी है और एक दफ़ा पहली भी ऐसा हुआ था कि जब मुलाना फुलरमान एलेक्शन के बाद आये थे और इन्होंने दोहजार उन्निस में बाक्ति जो चोटी मोटी पार्टिया पश्टनख़ा मिली ऑमम पार्टिय इसके तो खेर उसको एक्सायट पर कर लेकिन दो जो बड़े जम्हुरी पार्टिया है एक पाकिस्तान मुस्लिम लिक नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस वक्त भी इन्होंने साफ इंकार तो फिर अगर यह पारलिमेंट छोड़ जैते हैं, सेनयर से चले जाते हैं तो मुस्तफ़ी हो जाते हैं उसी दौरान उस वक्त इन्होंने इन्होंने पेग के अगर अगर फिरस करियें, आप मुलाना भी ख़ गाते हैं, तो मुलाना साब के पास टोटल है नव सीट्स तो नव सीट्स तो अगर चले विज़े कोई मसला नहीं पीपल्स पार्टी 60 प्लस है अपना PMLN जा है उसके पास 80 प्लस सीट्स है तो वो कौन पागल होगा जो अपने नशिस्ते जब वो खाली करेंगे इसी तरह सिनर्ड में भी उनके पास अक्सियत की सीट्स है पीपल्स पार्टी के साथ भी है तो मुझे नहीं लग रहा कि यह जो दो जमाते हैं यह इसम्बलियों से मुस्तफियों होने के उस पे उप्शन पे गोर करेंगे यहां पे इस उप्शन पे जिस तरह पहले भी इनका जो मुलाना फुलरमान का जो दर्नाना काम हुआ था इस मुझे नहीं लग रहा कि पीपल्स पार्टी या पाक्सान मुस्लिम लीग नून इसम्बलियों से मुस्तफिय होने पे उनका साथ देंगे तो यहां पे पीडियम के मुस्तक्बल का खत्रा हो सकता है कि यहां पे उनकी बीच दराड़े आना शीर हो जाती है थोड़ा बहुत अगर हम कह भी दे तो थोड़े बहुत चीज़ों पे गिलगित बलतिस्तान के एलेक्शन पे हमने गहर किया कि वहां भी साबिक प्राइम मेनिस्टर नवाज शरीफ की जो तकरीर थी गुजरान वाला में तो उस कॉंटेक्स को लेकि बिलावल ने पिर नति कि क्या हमने किसी इस्टेबलिश्मेंट को अमने इदारे को टार्गेट करना है हमने बाई नेम जो है नाम लेने किसी की क्योंकि नवाज शरीफ ने बकाइदत और पे आर्मी चीफ और डी जा इसाई का नाम लिया था तो उस पे पीपल्स पार्टी का उनके साथ ने देते तो हमारा इसके साथ जाए वो अखतिलाफ है पिर और मरियम नवाज ने भी एक अपनी इंटर्विव में यही कहा था कि हमारा जो है अगर फोच इस हकूमत को जाने देते तो हमारे उसके साथ बात हो सकती है अब अगर इन के छोटे मुटी चीजों बेना बहुत स जर घौर जर खोर यह अप्शन जो है वो जर घौर करेंगे हाँ हो सकता है मुम्गिन है कि यह जो उनके सियासी जलसे है या जो तेहरी रखे उसमें वो साथ रहेंगे लेकिन इस्ते हो वाले मामले पर मुझे नहीं लग रही है जो जमाते हैं यह एक दुसरे के साथ इस हवाले से तो अभी ये भी देखना है कि वो जो फैसले करेंगे उस पर किस हद तक वो अमल अंदाज होगे वो फैसले उस पर अमल होगा या नहीं होगा ये भी एक सवालीय निशान है जी तो ये थी अब तक की ख़बरे मजीद खबरों से अपडेट रहने के लिए और पी तो